Welcome in the lecture series on the atomic structure and this is part 3 in which we will discuss about the concept of orbits and orbitals. तो बच्चों आपका स्वागत है इस लेक्चर सीरीज में जो कि Atomic Structure के ऊपर बेस्ड है और इस सीरीज इस लेक्चर में हम पार्ट थ्री पढ़ रहे हैं जिसमें हम ऑर्बिट्स और Orbitals की कंसेप्ट को पढ़ेंगे। ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, आपने देखा था बोर्स मॉडल का कुछ पार्ट मैंने आपको बताया था फर्स्ट लेक्चर में और वहां पर आपने देखा था कि किस तरीके से जो बोर्स मॉडल है वो एटम का दिया गया। ओके, उसके बाद आपने देखा डी ब्रॉगली इक्वेशन, इस, इसकी कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ा। Then आपने in the previous lecture you had studied about the Heisenberg uncertainty principle. तो हमने दो प्रिंसिपल पढ़े, एक हमने पढ़ा बोर्स का कंसेप्ट और एक हमने पढ़ा हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, जिसे हम हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत भी कहते हैं। करेंगे कि हमने बोर्स मॉडल में क्या पढ़ा। देखिए, हमने बोर्स मॉडल में ये पढ़ा कि ये एक न्यूक्लियस है और हमने पढ़ा कि इस न्यूक्लियस के चारों ओर क्या है, ऑर्बिट्स हैं। वो ऑर्बिट्स जिनकी एनर्जी क्या है, निश्चित होती है। तो ये electrons according to Bohr's theory, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कहाँ चक्कर लगाते हैं, ऑर्बिट्स में। ये किसका कंसेप्ट था, ऑर्बिट्स का कंसेप्ट था, जिन्हें हम शेल भी कहते हैं। ओके, ऑर्बिट्स हैं, इनकी एनर्जी निश्चित है और इनका जो संवेग आपने देखा था वो था N H upon two pi. Okay, तो ये थी बोर्स थ्योरी। अब दूसरी थ्योरी हमने कौन सी पढ़ी, वो पढ़ी हमने हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल और अनिश्चितता का सिद्धांत। और मैंने आपको ये बताया था कि अनसर्टेन, अनसर्टेन क्या है। अनसर्टेन का मीन्स है जिसके बारे में हम श्योर ना हो, not sure, जिसके बारे में हमें कुछ ये ना पता हो कि एवरीथिंग जो भी अर्थ में है वो श्योर नहीं है, तो उसको हम कहते हैं अनसर्टेन। जो निश्चित नहीं है उसे हम कहते हैं अनसर्टेन। तो देखिए हाइजेनबर्ग ने क्या कहा, कहा कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स की पोजीशन, ओके, अगर हम पोजीशन की बात करें तो पोजीशन कहां पर होती है इलेक्ट्रॉन्स की, इलेक्ट्रॉन्स की पोजीशन हम एटम में बात कर रहे हैं। ओके, तो अगर हम इलेक्ट्रॉन्स की पोजीशन देखें और उनकी वेलोसिटी देखें, क्योंकि वो रिवॉल्व कर रहे हैं, चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, तो अगर हम उनकी पोजीशन देखें और हम उनकी वेलोसिटी देखें एक एटम में, तो हम ये कहते हैं कि दोनों को साइमल्टेनियसली नहीं देखा जा सकता है, क्योंकि अगर पोजीशन अनसर्टेन होगी तो उसका वेलोसिटी और संवेग क्या होगा, सर्टेन होगा। और ये आपने देखा था it is greater than और equal to h upon four pi. Okay, तो आप ये कह सकते हैं कि अगर पोजीशन में अनसर्टेनिटी होगी तो फिर संवेग में अनसर्टेनिटी बहुत कम होगी, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो हम क्या कहना चाह रहे हैं, देखिए रहे हैं कि अगर हम हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को देखें तो हम ये कह रहे हैं कि एक इलेक्ट्रॉन की पोजीशन क्या है, अनसर्टेन है। ओके, और अगर हम बोर्स, ये क्या है देखिए, ये है बोर्स थ्योरी। ओके, और इधर हम बात कर रहे हैं हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। ओके, तो जो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जो पोजीशन है वो क्या है, अनसर्टेन है इलेक्ट्रॉन की। और बोर्स थ्योरी क्या कहती है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो निश्चित एनर्जी के ऑर्बिट्स में चक्कर लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं दोनों का कंसेप्ट जो है यहाँ पर हम निश्चित कह रहे हैं, मतलब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सर्टेन। तो हम ये कह सकते हैं कि बोर्स ने कहा था कि ये सर्टेन है इलेक्ट्रॉन्स की स्थिति, और हाइजेनबर्ग ने कहा था कि इनकी जो पोजीशन है वो अनसर्टेन होती है, लेकिन दोनों ही अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक थे। अब हम आ रहे हैं, देखिए हुआ क्या कि जो बोर्स ने किसके बारे में बात की थी, बोर्स ने जो बात की थी ऑर्बिट्स के बारे में, तो उन्होंने बात की थी ऑर्बिट्स के बारे में, और जो हाइजेनबर्ग थे उन्होंने जो अनसर्टेनिटी की बात कही थी वो कही थी एक्चुअली Orbitals के बारे में। तो यहाँ से जब दोनों का कंसेप्ट देखा गया तो दोनों के कंसेप्ट से दो नए कंसेप्ट निकल के आए कि भाई जो बोर्स बात कर रहे थे वो थे ऑर्बिट्स, ओके, और जो हाइजेनबर्ग बात कर रहे थे वो थे Orbitals, ओके। तो इसका मतलब है जो एक एटम होता है उसमें दो चीजें होती हैं, एक होता है ऑर्बिट और एक होता है ऑर्बिटल। तो यहाँ से डिफरेंस पता चला कि दोनों ही अपनी जगह पर ठीक थे, लेकिन दोनों जो बात कर रहे थे वो अलग-अलग कंसेप्ट की बात कर रहे थे, ओके। तो Orbitals की बात की किसने, हाइजेनबर्ग ने, ओके, और ऑर्बिट्स की बात किसने की, बोर्स ने। तो यहाँ से पता चला कि ऑर्बिट्स और Orbitals दो अलग-अलग कंसेप्ट्स हैं, ओके। तो इस कंसेप्ट को फिर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे कि ऑर्बिट्स क्या थे और Orbitals क्या थे।
ऑर्बिट्स की। तो ऑर्बिट्स क्या है? ऑर्बिट्स क्या होते हैं एक्चुअली, जैसा बोर्स ने बताया, ये आप देखिए ये न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के चारों ओर आप देख रहे हैं n is equal to one, n is equal to two, n is equal to three, मतलब ये क्या है, ऑर्बिट्स हैं। देखिए ऑर्बिट्स हैं और ये ऑर्बिट्स आप देख सकते हैं कि ये डिफाइंड सर्कुलर पाथ है। ये देखिए ये सर्कुलर पाथ आप देख सकते हैं, ये सर्कुलर पाथ आपको दिख रहे हैं और ये है न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस के चारों ओर जो सर्कुलर पाथ हैं उनको हम कहते हैं ऑर्बिट्स। ओके, होते हैं उनको हम शेल भी कहते हैं। ये मैंने आपसे कह दिया कि orbits are also known as shell. Okay, तो ये क्या है, सर्कुलर पाथ है। इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं अकॉर्डिंग टू बोर्स मॉडल। अगर हम देखेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स इन ऑर्बिट्स में जो फिक्स्ड एनर्जी के ऑर्बिट्स हैं इनमें चक्कर लगाते हैं और इनमें इलेक्ट्रॉन्स का नंबर कितना होता है, वो होता है टू एन स्क्वायर। ये हम एन क्या है, नंबर ऑफ ऑर्बिट्स। तो जितने नंबर ऑफ ऑर्बिट्स होंगे, कितने नंबर ऑफ ऑर्बिट हैं उस पर डिपेंड करेगी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, जिनको हम क्वांटम नंबर्स में डिस्कस करेंगे। ओके, जो इलेक्ट्रॉन्स का मोशन होता है इन ऑर्बिट्स में वो हाइजेनबर्ग प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करता है, क्योंकि हाइजेनबर्ग के अकॉर्डिंग ये जो इलेक्ट्रॉन्स की पोजीशन है वो फिक्स्ड नहीं होनी चाहिए, लेकिन Orbitals में जो उनकी पोजीशन है वो क्या होती है, फिक्स्ड होती है। इसलिए जो रोटेशन है ऑर्बिट्स में किसका, इलेक्ट्रॉन्स का, वो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के अगेंस्ट होता है। और आप देखिए जो इन ऑर्बिट्स का शेप होता है वो कैसा होता है, सर्कुलर पाथ होता है। और ये जो सर्कुलर पाथ होते हैं they are non directional, उनकी कोई भी डायरेक्शनल प्रॉपर्टी नहीं होती है। So these are the important points related to the orbits. Orbits जिनको हम कक्षा भी कहते हैं और इसको हम शेल भी कहते हैं। कंसेप्ट है वो हमने देखा Orbitals का, और Orbitals का कंसेप्ट एक्चुअली किसने दिया, किसके कंसेप्ट से आया, that is Heisenberg's uncertainty principle की हेल्प से हमें पता चला कि Orbitals होते हैं। तो Orbitals क्या है, Orbitals are the three dimensional space. कैसे हैं, थ्री डायमेंशनल स्पेस हैं न्यूक्लियस के चारों ओर। कहां पर है, न्यूक्लियस के चारों ओर, where there is maximum probability of finding an electron as per quantum mechanics model. तो यहां पर आप देखेंगे कि जो थ्री डायमेंशनल स्पेस हैं चारों ओर किसके, न्यूक्लियस के, जिन पर इलेक्ट्रॉन्स की पाए जाने की संभावना सबसे अधिक होती है, उन स्पेस को हम कहते हैं Orbitals। और Orbitals का दूसरा नाम है सब शेल। ओके, सब शेल जो कि ऑर्बिट के अंदर होंगे। ऑर्बिट के अंदर का जो पार्ट है उनको हम कहते हैं Orbitals। तो ये सब शेल कहलाते हैं। आपने देखा कि शेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आ सकते हैं, टू एन स्क्वायर, जबकि यहाँ पर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो सकते हैं, दो। एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, दो। ओके, और अगर हम देखें कि जो रोटेशन है इलेक्ट्रॉन्स का around the orbital, it is according to the Heisenberg's uncertainty principle. जो रोटेशन है, क्योंकि अब आप जानते हैं कि Orbitals, अ, थ्री डायमेंशनल स्पेस हैं और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की पाए जाने की संभावना, प्रोबेबिलिटी सबसे अधिक होती है। तो हम बात कर रहे हैं प्रोबेबिलिटी की। तो प्रोबेबिलिटी का मतलब है हम अनसर्टेनिटी या सर्टेनिटी से उसे जोड़ सकते हैं। तो ये जो Orbitals का कंसेप्ट है, it obeys the Heisenberg's uncertainty principle. अब अगर हम देखें Orbitals के शेप को, तो Orbitals के शेप स्फेरिकल हो सकते हैं, डम्बेल हो सकते हैं, डबल डम्बेल हो सकते हैं, ये सर्कुलर नहीं होते हैं। तो इनके डिफरेंट शेप हो सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल स्फेरिकल हो सकता है अगर एस ऑर्बिटल है, ओके, ये देखिए डम्बेल शेप हो सकता है अगर पी ऑर्बिटल है, और अगर डी ऑर्बिटल है तो डबल डम्बेल शेप हो सकता है, जिसको हम, आ, इसको हम एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में, सारे Orbitals के शेप हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर बस आप देख सकते हैं कि Orbitals के डिफरेंट शेप्स होते हैं। ओके, और जो Orbitals होते हैं generally they are directional in nature except S orbital. तो अगर हम एस ऑर्बिटल को छोड़ दें जो कि स्फेरिकल शेप का होता है, बाकी सारे Orbitals डायरेक्शनल होते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर हमने डायग्राम दिखाया, एक जो देखिए जो सेंटर में जो सर्किल है वो वन एस ऑर्बिटल दिखाया गया है। तो वन एस ऑर्बिटल देखिए सर्कुलर स्फेरिकल शेप में। फिर देखिए येलो रंग का जो है वो है टू एस ऑर्बिटल। तो टू एस ऑर्बिटल भी आप देख रहे हैं स्फेरिकल शेप का है, जबकि ये पी Orbitals जो हैं वो डम्बेल शेप के हैं। और आप देख सकते हैं पी ऑर्बिटल को हमने लिखा है two P Y, two P Z, two P X. तो हमने क्या इसमें ऐड किया है, हमने इसमें डायरेक्शन ऐड करी है। देखिए वाई, जेड एंड एक्स। तो अगर हमने यहाँ पर डायरेक्शन इन्वॉल्व की है, मतलब कि ये डायरेक्शनल नेचर शो करते हैं। इन द सिमिलर वे हम डी Orbitals को भी कह सकते हैं, D X Y, D Y Z, D X Z, okay.
and d x square y square then d z square. तो ये डी Orbitals के टाइप हो सकते हैं, जहां पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने डायरेक्शन यानी कोऑर्डिनेट्स का यूज किया है, इसलिए P and D orbitals, they are directional in nature while S orbital is non-directional. Okay, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं there are lots of differences in between orbitals and orbits. Conclude the difference between orbits and orbitals. अब हम orbits and orbitals के बीच में डिफरेंस देख सकते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्बिट्स हैं उसका कंसेप्ट किसने दिया था, बोर्स ने, और Orbitals का कंसेप्ट कहाँ से आया, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से आया। जो ऑर्बिट्स हैं वो सर्कुलर पाथ होते हैं, वेल डिफाइंड हैं, उनकी एनर्जी वेल डिफाइंड है, जबकि जो Orbitals होते हैं they are three dimensional spaces, जहां पर इलेक्ट्रॉन्स की पाए जाने की संभावना सबसे अधिक होती है। अगर आप देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो बोर मॉडल के अकॉर्डिंग रिवॉल्व करते हैं और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का जो नंबर है वो टू एन स्क्वायर होता है ऑर्बिट्स में। और अगर हम Orbitals में देखेंगे तो मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, दो। अगर हम देखें कि जो रोटेशन है ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन्स का, that is against Heisenberg's uncertainty principle, जबकि Orbitals में जो रोटेशन है इलेक्ट्रॉन्स का वो according to the Heisenberg uncertainty principle है, क्योंकि orbitals are not well defined, okay, they are three dimensional spaces जहां पर प्रोबेबिलिटी होती है इलेक्ट्रॉन्स की पाए जाने की संभावना अधिक होती है। यहाँ पर आप देखेंगे जो ऑर्बिट्स हैं उनका शेप होता है सर्कुलर, जबकि Orbitals का डिफरेंट शेप हो सकता है। They may be spherical, they may be dumbbell, they may be double dumbbell. जो ऑर्बिट्स होते हैं they are non directional in nature, जबकि Orbitals कैसे होते हैं, दे एस ऑर्बिटल को छोड़कर बाकी Orbitals कैसे होते हैं, directional in nature. It's all about the concept of orbits and orbitals. Okay, in the next lecture we will discuss about the Schrodinger wave equation. Uh, so thank you very much.